गुजरात में विधानसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी अपने ही नेताओं की वजह से बैकफुट पर है। PM Modi की मां हीराबेन पर आम आदमी पार्टी के गुजरात चीफ Gopal Italia की विवादित टिप्पणी को लेकर BJP ने दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal पर जोरदार प्रहार किया है। Gopal Italia की वजह से Kejriwal BJP के निशाने पर है। इटालिया के बचाव में आना Kejriwal को भारी पड़ गया है। दरअसल महिला आयोग के दफ्तर से इटालिया को दिल्ली पुलिस द्वारा हिरासत में लिए जाने के बाद Arvind Kejriwal ने इसे इटालिया के जाति से जोड़ने की कोशिश की थी। Kejriwal ने ट्वीट कर लिखा था कि Gopal Italia की गिरफ्तारी से पूरे गुजरात में पटेल समाज में भारी रोष है। हालांकि इसके बाद ट्विटर पर लोगों ने Gopal Italia का वीडियो शेयर कर Kejriwal को करारा जवाब दिया। वहीं इसके बाद इटालिया का एक और वीडियो वायरल हुआ जिसमें वो PM Modi की मां को लेकर अपशब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वीडियो के सामने आने के बाद BJP के नेताओं ने Kejriwal और उनकी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। वहीं अब बॉलीवुड एक्टर और BJP नेता Paresh Rawal ने भी Arvind Kejriwal को करारा जवाब दिया है। Paresh Rawal ने ट्वीट कर लिखा कि जो किसी की बुजुर्ग मां को गाली दे वो कतई पाटीदार तो नहीं हो सकता। Paresh Rawal के अलावा BJP के दूसरे नेताओं ने भी Kejriwal पर निशाना साधा है। केंद्रीय मंत्री Smriti Itani ने भी Kejriwal को निशाने पर लिया। उन्होंने कहा कि किसी की मां के अपमान का अधिकार किसी को नहीं है। ईरानी ने कहा कि गुजरात में Arvind Kejriwal की आम आदमी पार्टी के नेता ने प्रधानमंत्री मोदी की 100 वर्षीय मां पर दुर्भावनापूर्ण हमला किया। Smriti Itani ने यह भी कहा कि शब्द भले ही इटालिया के थे लेकिन आदेश Kejriwal का था। इसके साथ ही ईरानी ने यह भी चुनौती दी कि Kejriwal गुजरात की धरती पर पीएम की मां पर इस तरह की टिप्पणी करके बताएं, गुजरात की जनता उन्हें जवाब देगी। वहीं Paresh Rawal ने इससे पहले भी आम आदमी पार्टी की पोल खोलते हुए जोरदार हमला बोला था। दरअसल आप नेता Naresh Balyan ने एक वीडियो शेयर किया था जो Arvind Kejriwal की रैली का था। आप नेता ने Paresh Rawal की आवाज में एक वीडियो शेयर किया था और लिखा था कि गुजरात में Arvind Kejriwal जी की रैली में आए लोगों को देखकर भाजपा नेता Paresh Rawal भी प्रेरित हुए। उन्होंने Kejriwal जी की रैली को अपनी आवाज दी, अपने शब्दों में रखी बात आप भी सुनिए। इसके बाद Paresh Rawal ने आप नेता की क्लास लगाई और ट्वीट कर कहा कि उधार के अल्फाज लेकर तारीफ नहीं करते, कम से कम पूछ तो अपनी हिला लिया करो नरेश जी। कुल मिलाकर देखें तो Kejriwal अपने नेताओं की वजह से चौतरफा घिर गए हैं। वहीं इटालिया ने ऐसे फंसाया है कि Kejriwal की पार्टी के लिए गुजरात में खाता खोलना भी मुश्किल हो सकता है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।